वेस्ट बंगाल बोर्ड कक्षा आठ, samikaran gathan और samadhan, पाठ उन्नीस, बनाकर देखें उन्नीस, पेज नंबर 191, क्वेश्चन नंबर 11। क्वेश्चन है, मेरे पिताजी की वर्तमान उम्र मेरे वर्तमान उम्र का सात गुना है। दस वर्ष बाद पिताजी की उम्र का तीन गुना होगा, तो मेरे एवं मेरा पिताजी पिताजी का वर्तमान उम्र लिखें। यहाँ मान लेंगे, माना मेरा वर्तमान उम्र एक्स वर्ष, तो पिताजी का वर्तमान उम्र क्या हो जाएगा, सात गुना है मतलब सेवन एक्स वर्ष। फिर बोला है कि दस वर्ष बाद मेरा उम्र पिताजी के उम्र का तीन गुना होगा, तो दस वर्ष बाद दोनों का उम्र लिखा लेते हैं। दस वर्ष बाद मेरा उम्र, दस वर्ष बाद मेरा उम्र क्या हो जाएगा, एक्स प्लस टेन। और दस वर्ष बाद पिताजी का उम्र कितना हो जाएगा, सेवन एक्स प्लस टेन। बोला है दस वर्ष बाद मेरा उम्र पिताजी के उम्र का तीन गुना हो जाएगा। तो प्रश्नानुसार पिताजी की उम्र, उम्र कितना है, सेवन एक्स प्लस टेन, मेरा तीन गुना हो जाएगा तो तीन गुना मेरा उम्र कितना है, X plus ten. Seven X plus ten, तीन से मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई करेंगे तो three x plus thirty, X वाला को एक तरफ कर देते हैं तो seven x minus three x is equal to thirty minus ten, घटाएंगे तो चार एक्स बराबर बीस, एक्स बराबर क्या हो जाएगा, बीस बटा में चार, काटेंगे पाँच बराबर पाँच, तो एक्स बराबर पाँच आया, इसलिए मेरा वर्तमान उम्र कितना हो जाएगा, एक्स बराबर पाँच वर्ष, और पिताजी का वर्तमान उम्र सेवन एक्स बराबर seven into five equal to thirty five वर्ष। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, मेरे मामा ने हजार रुपए का एक चेक बैंक से उठाए तो कई पाँच रुपए के नोट एवं दस रुपए के नोट मिला। मतलब दस हजार, हजार रुपये क्या मिला? खुदरे के रूप में पाँच और दस के नोट मिला। यदि मामा को कुल कितने नोट मिले? एक सौ सैंतीस। तो पाँच रुपए के कितने नोट पाए बताओ। इसको कैसे बनाएंगे? मान लेंगे, माना पाँच रुपए का नोट बराबर एक्स, तो दस रुपए का नोट कितना हो जाएगा? बराबर कुल नोट कितने थे? एक सौ सैंतीस माइनस एक्स, तो दस एक्स, एक्स नोट का मूल्य कितना होगा? पाँच रुपए का एक्स नोट का मूल्य फाइव एक्स और दस रुपए का one thirty seven minus x note का मूल्य कितना हो जाएगा? Ten into one thirty seven minus x. गुना कर देंगे एक सौ तेरह हजार तेरह सौ सत्तर घटाओ टेन एक्स। अब क्या बोला है कि पाँच रुपए के कितने नोट है बताना है। पाँच रुपये का दस नोट का मूल्य पाँच एक्स और दस रुपये के नोट का मूल्य पता चल गया एक हज़ार तीन सौ सत्तर माइनस टेन एक्स। कुल मूल्य कितना है प्रश्नानुसार? प्रश्नानुसार कितना है? फाइव एक्स प्लस वन तीन seven zero minus ten x equal to एक हज़ार। तो यहाँ से एक्स को एक्स तरफ रख के बाकी इसको उधर भेज देते हैं। तो एक्स को रखेंगे तो five x minus ten x बराबर कितना हो जाएगा? एक हज़ार माइनस वन तीन सेवन जीरो। तो फाइव एक्स माइनस में बराबर कितना हो जाएगा? माइनस में तीन सात जीरो। एक्स माइनस माइनस खत्म, पाँच, तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा? तीन सौ सत्तर बटा में पाँच, पाँच से काटेंगे तो पाँच सते पैंतीस, बचा दो, पाँच चौका बीस, चौहत्तर आ गया। तो एक्स का नोट हम लोग कितना माने थे, एक्स, इसे लेंगे, इसलिए पाँच रुपए का नोटों की संख्या बराबर एक्स बराबर सेवेंटी फोर। ये केवल पाँच रुपये का नोट के बारे में पूछा था, तो पाँच रुपये का नोट आ गया कितना, सेवेंटी फोर। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन में। क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या है, हमारे गांव के सोलेन चाचा ने सरकारी नौकरी के अवसर लेने के बाद संचय के एक बटा दो हिस्से को एक मकान खरीदने, अचानक वित्तीय में पड़कर वे मकान को बेचकर खरीदे गए मूल्य से पाँच प्रतिशत अधिक पाए। यदि वे मकान को तीन हज़ार चार सौ पचास रुपये अधिक रुपए में बेचते तो क्रय मूल्य का आठ प्रतिशत अधिक पाते। सोलेन चाचा ने कितने रुपए में मकान को खरीदा था एवं उनका संचय कितना था? तो यहाँ देखेंगे तो हम संचय को मान लेंगे उनका x, तो x का एक बटा दो भाग से मकान खरीदेंगे और फिर बेचेंगे कितना में, जो x बटा दो आया, x बटा दो का पाँच प्रतिशत अधिक बढ़ा के, मतलब एक सौ प्रतिशत, मतलब एक सौ पाँच प्रतिशत में x बटा दो के एक सौ पाँच प्रतिशत में वो मकान को बेचेंगे। फिर मकान को क्या बोला है कि एक सौ पाँच के जगह पे तीन है, उसमें एक सौ पाँच प्रतिशत जोड़ तीन हज़ार चार सौ पचास रुपये अधिक में बेचते तो क्रय मूल्य का मतलब एक बटा दो का मतलब एक्स बटा दो का आठ प्रतिशत अधिक पाते। चलो ऐसे हम समझाने से अच्छा बना के दिखाते हैं। तो पहले मानेंगे, माना सुले में सोलेन चाचा, सोलेन चाचा का बचत संचय, संचय या बचत बराबर एक्स रुपया एक्स। मकान खरीदा कितना में, मकान खरीदे कितना से ना, मकान खरीदे, मकान खरीदे एक्स का एक बटा दो प्रतिशत, एक बटा दो हिस्से से, तो एक्स बटा दो रुपया में मकान खरीदे। अब बोले है कि मकान को बेचे, मकान को बेचे कितना रुपये में, तो एक्स बटा दो के पाँच प्रतिशत ज़्यादा दाम में बेचा है बोले हैं, तो कितना में बेचे, एक मिनट, मकान कितना में बेचे तो, तो जानना जरूरी है नहीं। बोले हैं कि मकान बेचकर क्रय मूल्य से पाँच प्रतिशत अधिक पाया, इसको रहने देते हैं।
ये क्रय मूल्य है एक्स बटा दो, तो यहाँ लिखेंगे मकान बेचकर कितना पाया, अधिक पाया पाँच प्रतिशत अधिक पाया बराबर एक्स बटा दो का कितना पाया, पाँच प्रतिशत, मतलब एक्स बटा दो गुने पाँच बटा सौ इतना पाया। और लेकिन क्या बोला है कि मकान को अगर आठ पर तीन हज़ार चार सौ पचास रुपया में बेच, अधिक में बेचता तो आठ प्रतिशत अधिक पाता। तो मकान के क्रय मूल्य का आठ प्रतिशत, ये मकान इसको अधिक पाया को अगर हम लिख दे मकान के क्रय मूल्य का पाँच प्रतिशत लिख सकते हैं। हम्म, ये मकान के क्रय मूल्य का पाँच प्रतिशत है और मकान के क्रय मूल्य का आठ प्रतिशत निकाल लेते हैं। दो से काटेंगे तो रहने देते हैं, एट एक्स बटा में टू हंड्रेड और ये हो जाएगा फाइव एक्स बटा में, इसको लिखेंगे फाइव एक्स बटा में टू हंड्रेड। तो मकान का पाँच प्रतिशत है फाइव एक्स बटा में टू हंड्रेड और मकान के क्रय मूल्य का आठ आठ प्रतिशत है एट एक्स बटा में टू हंड्रेड। अब बोला है कि कितना अधिक पाते थे तीन हज़ार चार सौ पचास रुपया, मतलब इससे इसको घटाएंगे तो कितना आएगा प्रश्न अनुसार एट एक्स बटा में दो सौ घटाओ फाइव एक्स बटा में दो सौ बराबर तीन हज़ार चार सौ पचास रुपया अधिक पाते। तब हम क्या करेंगे, यहाँ से एक्स का मान निकाल लेंगे तो दो सौ और दो सौ लसा पर लेंगे तो eight x minus five x नीचे टू हंड्रेड बराबर थ्री फोर फाइव जीरो। तो एट एक्स थ्री एक्स और दो सौ से इसमें गुना हो जाएगा तो एक दो तीन शून्य एक दो तीन शून्य दो से गुना करेंगे दो पाँच दस शून्य हासिल एक, दो चौके आठ एक नौ, दो ते छः एक सात।
एक मिनट, ये तो, तो तीन दो तीन छः हो जाएगा ना, सिक्सटी नाइन। ठीक है, सिक्सटी नाइन कितना रुपया, तो x बराबर क्या आ जाएगा, x बराबर आ जाएगा सिक्स नाइन एक दो तीन चार बाई थ्री, तीन से काटेंगे, तीन दूनी का छः, तीन थ्री के नौ, एक दो तीन चार, दो तीन चार, दो लाख तीस हज़ार रुपया एक्स का मान आया। इसलिए सोलेन चाचा का संचय कितना हो जाएगा, सोलेन चाचा का संचय बराबर एक्स था, एक्स बराबर कितना आया, दो लाख तीस हज़ार रुपया। और मकान का मूल्य कितना आ जाएगा, मकान का क्रय मूल्य या मूल्य लिख देंगे, एक्स बटा दो बराबर दो तीन जीरो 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 बटा में दो, काटेंगे दो से, दो एकम दो, दो एकम दो, दो पाँच दस, एक दो तीन। मकान का मूल्य कितना आ गया, एक लाख पंद्रह हजार रुपया। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या है, गोपालपुर ग्राम, गोपालपुर, गोपालपुर ग्राम के राहत शिविर में राहत प्रार्थियों के लिए 20 दिन का खाना उपलब्ध था। सात दिन बाद और 100 लोग राहत शिविर में आ जाते हैं। ग्यारह दिन में ही खाना खत्म हो जाता है। तो राहत शिविर में पहले कितने लोग थे? मान लेंगे, माना राहत शिविर में लोग बराबर एक्स। कितने दिन के लिए खाना था? बीस दिन के लिए खाना था। मतलब एक्स लोग रहते तो कितने दिन खाते? बीस लोग खाते। अब बोला है सात दिन बाद, तो बचा दिन क्या हो जाएगा? टोटल बीस दिन था, सात दिन बाद हो गया तो मतलब सात दिन घट गया, मतलब तेरह दिन। बोला एक सौ लोग और आ गए, तो सौ लोग और आने के बाद कुल लोग कितने हो जाएंगे? एक्स थे प्लस सौ, तो कितना दिन में आ जाते हैं? तो ग्यारह दिन में खाना ख़त्म हो जाता है।
अब देखो इसको हम तिरासी के हिसाब से लिखे तो क्या लिख सकते हैं यहाँ लोग शिविर में, हम्म, शिविर के लोग और दिन, भोजन का दिन। तो कितने लोग थे? तो पहले एक्स लोग थे, तो कितने दिन तक भोजन चलता अगर कोई नहीं आता तो तेरह दिन तक। सौ लोग बढ़ गए, एक्स प्लस सौ, तो भोजन कितने दिन में ख़त्म हो गया? ग्यारह दिन। अब हम इस, इसका समा तेरासिक संबंध मतलब समातिक सनु समूना समानुपातिक संबंध निकालेंगे। तो एक्स लोग तेरह दिन, ज़्यादा लोग लोग बढ़ गए, दिन क्या हो गया? कम हो गया। इसलिए कौन सा समान संबंध बना? विलोम, व्यस्त व्यस्त समानुपात। तो हम कैसे लिखेंगे इसको? इसलिए क्या हो जाएगा? एक्स प्लस हंड्रेड अनुपात एक्स समानुपात तेरह अनुपात ग्यारह। तो अब गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा? तेरह एक्स बराबर ग्यारह एक्स प्लस ग्यारह सौ। एक्स वाला को एक तरफ कर देते हैं, आ जाएगा टू एक्स बराबर ग्यारह सौ। तो एक्स बराबर क्या आएगा? ग्यारह सौ बटा में दो काट देंगे पाँच सौ पचास। एक मिनट, हमके तो हमें तो इसका समीकरण निकालना था ना, तो हमने समीकरण तो निकाला नहीं, समानुपात से थोड़ी बनाना है, समीकरण निकालना है। चलो अब आ जाते हैं। तो तेरह दिन भोजन था किसके लिए? एक्स के लिए। तो लेकिन अब लोग क्या खाए हैं, प्रश्न अनुसार लिख देते हैं। तेरह दिन का जो भोजन था कितने लोगों के लिए था? एक्स लोगों के लिए। तो भोजन कितना खाएँगे? तेरह एक्स बराबर, लेकिन कितने लोग खाए हैं? एक्स प्लस सौ लोग खाए हैं कितने दिन तक? ग्यारह दिन तक। एक्स प्लस सौ इंटू ग्यारह, तो ये हमारा बन गया समीकरण। ऐसे समाधान करना है, हमने गलती से अनुपात निकाल दिया था, अनुपात नहीं निकालना है। ग्यारह से करेंगे ग्यारह एक्स प्लस ग्यारह सौ, एक्स वाला को एक तरफ करेंगे तो टू एक्स बराबर ग्यारह सौ पाँच सौ पचास, एक्स बराबर पाँच सौ पचास। इसलिए लिखेंगे राहत शिविर के में पाँच सौ पचास लोग थे। ठीक है, समझ में आया? राहत शिविर में कुल लोग कितने थे? एक्स, बचा दिन था तेरह, तो एक्स लोग तेरह दिन तक खाते, लेकिन सौ लोग आने के बाद कुल लोग कितने हो गए? एक्स प्लस ग्यारह, तो कितने दिन तक खाए? ग्यारह दिन तक। तो हम इसलिए क्या हो जाएगा, तेरह एक्स बराबर, यहाँ लिख देंगे तेरह दिन का खाना ग्यारह दिन में खत्म हो गया। तेरह दिन का खाना ग्यारह दिन में ख़त्म हो गया, इसलिए तेरह लोग रहते तो एक्स, एक्स लोग रहते तेरह दिन तक खाते तेरह एक्स, लेकिन एक्स प्लस सौ लोग हो गए तो ग्यारह दिन तक खाए, तो ये समीकरण बन गया, समीकरण समाधान हुआ। तो राहत शिविर के लोग कितने थे? पाँच सौ पचास। सवाल संबंधित कोई भी डाउट्स हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और इस चैनल में आने वाले वीडियो को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन पर क्लिक करें। धन्यवाद।